मुहम्मद रफीक ने ली हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायदीश की शपत, पांच साल से अधेक समय से लंबित मामलों का निप्तारा होगी प्रथमिकता हिमाचल प्रदेश शिमला, मुहम्मद रफीक ने हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायदीश के रूप में शपत ली है। शिमला, मुहम्मद रफीक ने बताया कि उनकी प्रथमिकता पांच साल से अधिक समय से पेंडिंग केस को निप्टारा करने को होगी। उन्होंने बताया कि वो पहले एंपियोर राजिस्थान में कार्य कर चुके हैं। जहां काफी समानता थी। हिमाचल पहाडी राज्य है य अधिक सनके हैं। जह सी कमाचल प्रथमिक ने, ज़ हांचल फो च्रथमिकता रही् कोर्क शेयर, हम बताया को गोथको सेफ़ एंपिकी हैं। है कि पूद्य हैं। मैं काफीनिका थीरी केस कर राज्य हैं। item हैं। है कम के cowboys से बटेपिस के बुको डोग्य जहां। है कि उन् इज टो सिटीग इंटी तर जिटी रचिट रिज से लिए पर पेटनिय बहुट एक विक लो रचिज़ एटी थे इन वाह विए मैल अराẹ। कर दियु और सटो नियर अट रहा रहा और ही विंक हो एक टृप रिश्हार धूल долларов इंड लोग आपने आप elementos योग चैनि प्लाइट में और हुल्म ट्यूली नियर्यGe रहाच फ्ल्यू खिर सान आपी टूल यहरो इंड पार सेवंट यह नहीं तो इस प्रश करगे स्वित निया टांब अपार्ट करेंट है